हेलो फ्रेंड्स, मैं कीर्ति अपने channel gardening with Kirti verma में आप लोग का हार्दिक स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, ये तुलसी का प्लांट है, September का मंथ चल रहा है, तो अब तुलसी के प्लांट पर कुछ हमें काम करना होगा और इसमें fertilizer भी डालना होगा, क्योंकि गर्मियों में हमने इसमें लिक्विड fertilizer डाला था और बरसात में कुछ नहीं डाला था। तो अब हम कुछ इसका Care tips फॉलो करेंगे ताकि सर्दियों तक इसमें अच्छी ग्रोथ हो। तो उस सब की तैयारी अभी से शुरू कर देनी होगी। और मेरे दोनों प्लांट में काफ़ी सीड्स बन गए हैं फ्रेंड्स। तो सबसे पहले काम इसमें करना होगा कि इसकी अच्छी तरह से प्रूनिंग करनी होगी। जितने सीड्स इस तरह से हैं सबको निकालना होगा फ्रेंड्स। अगर नहीं निकालेंगे तो प्लांट का ग्रोथ बिल्कुल रुक जाएगा। देखिए इसमें पत्तियाँ कितनी छोटी-छोटी हैं और ये मेरा लगभग तीन महीना पुराना प्लांट है फ्रेंड्स। और देखिए इसमें भी मंजरी बनने लगी है और ये लगभग दो साल पुराना प्लांट है। तो अब हम लोग को सारे को मंजरियों को हटाना होगा, इसके सीड्स को हटाना होगा, तभी उसमें अच्छी ग्रोथ होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले इसकी प्रूनिंग करते हैं। तो सबसे पहले अब इसका प्रूनिंग शुरू करते हैं फ्रेंड्स। तो ये मेरा जो प्लांट है बहुत ज़्यादा पुराना नहीं है, तो इसकी जितनी मंजरी है सिर्फ मैं वही निकालूंगी और थोड़ा सा जो ब्रांच ख़राब हो रहा है उसे कट करूँगी। पूरा हार्ड प्रूनिंग इसका नहीं करूँगी फ्रेंड्स। तो चलिए धीरे धीरे करके इसके सारे मंजरी को हाथ से ही निकालते हैं, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट है फ्रेंड्स और हाथ से भी निकल सकता है। तो आपके पास भी तुलसी का प्लांट इस तरह से, तो आप भी इसका प्रूनिंग कर लें अभी, क्योंकि September का मंथ प्रूनिंग करने के लिए चाहे कोई भी प्रूनिंग हो, रूट प्रूनिंग हो, स्टेम प्रूनिंग हो, सबका आप कर सकते हैं। और ये जो तुलसी का प्लांट है फ्रेंड्स, ये जाड़े में इसकी पत्तियाँ बहुत काम आती हैं फ्रेंड्स। जाड़े के मौसम में इनकी पत्तियाँ हमारे लिए बहुत काम की चीज़ होती हैं, क्योंकि हमें सर्दी जुकाम बहुत होता है सर्दियों के दिन में, तो इनकी पत्तियों का काढ़ा बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी से भरपूर होती है। तो ये समझ लीजिए कि एक तरह से हमारे घर का यह डॉक्टर ही है फ्रेंड्स। और तुलसी की पत्तियाँ बहुत तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए इस प्लांट का भी मैं अच्छी तरह से प्रूनिंग कर दे रही हूँ, क्योंकि ये मेरा दो साल पुराना प्लांट है फ्रेंड्स। तो सारे मंजरी को निकालना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो पत्ती बहुत छोटी-छोटी निकलेंगी और ग्रोथ बिल्कुल रुक जाती है। तो हम जब प्रून करते हैं तो नए-नए स्टेम निकलते हैं और पत्तियां भी बहुत अच्छी और बड़ी-बड़ी निकलती हैं और हमारा जो तुलसी का प्लांट है बिल्कुल घना हो जाता है, बिल्कुल हरा भरा और घना हो जाता है। तो प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी है। जैसे ही मंजरी आने लगे तो अपने प्लांट की प्रूनिंग कर दें, चाहे वो सॉफ्ट प्रूनिंग ही क्यों ना हो, लेकिन कर दें फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स, अगर इस समय आप इसकी अच्छी तरह से प्रूनिंग कर देते हैं, पूरी अच्छी तरह से स्टेम काट देते हैं, इसके जितनी मंजरियाँ हैं सबको निकाल देते हैं फ्रेंड्स, तो जाड़े में इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है और बिल्कुल तुलसी घना और हरा भरा बना रहता है। तो देखिए इतना मैंने इसको प्रून कर दिया, इतना स्टेम इसका निकला और सीड्स निकले फ्रेंड्स। और इसमें थोड़ी सी पत्तियाँ यहाँ ख़राब दिख रही हैं, तो यहाँ भी मैं कट कर ले रही हूँ ताकि इसमें अच्छी ग्रोथ हो। ये जो मेरा प्लांट है, क्योंकि छोटा ही प्लांट है, तो फ्रेंड्स ये काम करना बहुत ज़रूरी होता है। तो September के मंथ में आप आसानी से प्रूनिंग कर सकते हैं फ्रेंड्स, और रूट प्रूनिंग हो या स्टेम प्रूनिंग, उसके बाद फरवरी के मंथ में आप इसे फिर से दोहरा सकते हैं। तो साल में दो बार करना बहुत ज़रूरी होता है हार्ड प्रूनिंग करना फ्रेंड्स। अब इसकी मिट्टी की गुड़ाई मैं करूँगी। दूसरा काम है मिट्टी की गुड़ाई करना। तो रूट प्रूनिंग मैंने इसका लगभग एक सप्ताह पहले कर दिया था फ्रेंड्स, उसका मैंने वीडियो नहीं शूट किया। आज मैं इसका मिट्टी का गुड़ाई करूँगी। मिट्टी का गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि एरिएशन बनी रहती है, रूट का डेवलपमेंट अच्छी तरह से होगा तभी आपका प्लांट हरा भरा और घना रहेगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, वर्मी कंपोस्ट में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटासियम होता है जो कि प्लांट ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी होता है। हर प्लांट के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, भले भी उसका जो मात्रा है कम या ज़्यादा कर लेते हैं। अब गमले के ऊपर जो मैंने मिट्टी निकाली थी उसे मैं डाल दे रही हूँ फ्रेंड्स। अब दूसरे गमले की भी इसी तरह से गुड़ाई करके मिट्टी निकाल के उसमें खाद डालनी है। तो गुड़ाई मैंने पहले से कर ली है और मिट्टी निकाल दे रही हूँ। काफ़ी सॉफ्ट मिट्टी है क्योंकि गुड़ाई मैंने कर लिया था, रूट प्रूनिंग भी किया था, तो मिट्टी अभी बहुत सॉफ्ट है, तो मैं आसानी से हाथ से देखिए इस तरह से निकाल दे रही हूँ। और फ्रेंड्स, जो चाय की पत्ती हम डालते हैं और साथ में इप्सम साल्ट, वह बहुत ही अच्छा होता है प्लांट के लिए फ्रेंड्स। इसमें हरी हरी पत्तियाँ निकलती हैं और प्लांट भी आपका घना बना रहता है क्योंकि इसमें हर तरह के ग्रोथ के लिए न्यूट्रिशन मौजूद होता है, खासकर चाय पत्ती में और इप्सम सॉल्ट का दोनों का जो मिक्सचर है हर प्लांट के ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी होता है फ्रेंड्स। तो देखिए मैंने खाद डाल के उसके ऊपर से मिट्टी इस तरह से डाल दी है। अब इसमें वाटरिंग कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें वाटरिंग कर दी है दोनों में। अब इसे मैं ऐसे ही फुल सनलाइट में ही छोड़ दूँगी क्योंकि इसमें पाँच छः घंटे की जब तक धूप नहीं लगेगी फ्रेंड्स तब तक इसमें अच्छी ग्रोथ नहीं होगी फ्रेंड्स। और जो मैंने प्रून किया था पत्तियों को, उसे मैं फेंकूंगी नहीं, बल्कि उसे पानी में डाल के दो तीन दिन के लिए छोड़ दूंगी और इसी पानी से अपने प्लांट्स को वाटरिंग करूँगी फ्रेंड्स। तो इस तरह September में आप तीनों काम कर लें, गुड़ाई कर लें मिट्टी की, प्रूनिंग कर लें और खाद डाल लें तो आपका जो तुलसी का प्लांट बहुत ही घना हो जाएगा और विंटर सीज़न तक इसमें ग्रोथ अच्छी होती रहेगी फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, बस आज के लिए इतना ही। फिर नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। अगर मेरा ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा फ्रेंड्स तो लाइक और शेयर कीजिएगा, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा फ्रेंड्स। Bye friends.